मेरट के पुलिस लाइन में चल दही यूपी पुलिस सिपाही भरती के लिए शेक्षिक पर्मानपत्रों की सत्यापन की परकिरिया के दोरान पुलिस ने एक हफते के भीतर दूसरे मुनाभाई को फरजी तरीके से भरती हो रहे एक युवक को हिरासत में लिया है पकड़े गे मुनाभाई से पुलिस पुश्टाश कर रही है बताय गया है कि आरोपी यूप ने अन्नी यूप को लिखित परिक्षा देने के लिए पैसे देकर हायर किया था दरसल यूपी पुलिस में सिपाही भरती के लिए शेक्षिक परमानपत्रों के सत्यापन और नापतोल के लिए मेरड जोन की नो जिले मेरड, गाजियाबाद, बुलन शहर, हापूर, गोतम बुतनगर, बागपत, सहरनपूर, मुझाफ़नगर और शामली का पुलिस लाइन मेरड में सेंटर बनाया गया है पुलिस बर के अभ्यारतियों के परमानपत्रों का सत्यापन वन नापतोल की गई है यहां बायोमेट्रिक जाँच के दोरान एक वेक्ति के दस्तावेज मेलना खानी पर उसे हिरासत में लिया गया है नोडल अधिकारी भरती बौर्ड संजीव वाजपे ने बताया कि सत्यापन के दोरान पुलिस ने बायोमेट्रिक जाँच के दोरान एक यूवक को हिरासत में लिया है जाँच परताल में सामने आया है कि यूवक ने सोलवर के जरिये लिखित परिक्षा दिलाए थी उसकी कागजात में दी गई फोटो भी मैच नहीं किया है फिलाल पुलिस उससे पूछताज कर रही है गोरतलब है कि बेती पांच तारिक को भी पुलिस ने ऐसे ही एक मुन्ना भाई को पकड़ा था जो कि सिपाई भरती में फरजी कागजात के सहारे भरती होने पहँचा था पकड़ा गया और क्या प्रियुजम थे यह डॉकुमेंट वैरिफिकेशन और शारीक नापतल यहां चल रहा है पुलिस लाइन में इसी दरहान एक अभिरतियां आया इसका नाम नीरज है जो उसका बायोमेंट्रिक मिलान नहीं हुआ फोटो भी मैच नहीं हुआ तो इससे पूस्ताच की गई तो उसने बताया कि उसको कोई सेंटर पर लड़का मिला था इसके दोरह एक्जाम दिया गया जो भी अभी इस पूस्ताच की जा रही है जो भी उसके आपको बाद में आपत करें अभी पूस्ताच की जारी है कुए है अभी श्ताच की जा रही है